हेलो दोस्तों, welcome to T Y T technical channel. आज का वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं Access 125 के डिजिटल मीटर को अपने मोबाइल से कनेक्ट करने के बारे में। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिए, जानते हैं मोबाइल को कैसे कनेक्ट करते हैं और साथ ही शुरू करते हैं अपना वीडियो भी। दोस्तों सबसे पहले आपको Suzuki Access 125 app जो है वो अपने प्ले स्टोर से अपने मोबाइल में डाउनलोड कर लेनी है। डाउनलोड होने के बाद उस ऐप को आपको ओपन करना है। डाउनलोड होने के बाद आपको वो कुछ इस तरह की स्क्रीन अपनी मोबाइल पर दिखाई देगी। इसमें आपको राइट पर क्लिक करना है। देन ये आपसे दो परमिशंस के बारे में पूछेगा, वो परमिशंस आपको अलाउ कर देनी है। बता दूं ये location permission and location work profile के लिए ये परमिशंस के लिए एक्सेस मांगता है, तो ये दोनों परमिशन आपको दे देनी है। उसके बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा टैप टू कनेक्ट, आपको उस पर टैप करना है। जैसे ही आप टैप करेंगे आप ऐप से और ये BT से पेयर हो जाएंगे, Bluetooth पेयर्ड हो जाएगा। Bluetooth पेयर होने के बाद आप देखेंगे आपको अपनी मोबाइल स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा कि क्या फ्यूल इंडिकेशन है, कितनी गाड़ी आपकी चली हुई है, ये सारी नोटिफिकेशंस आपको अपने मोबाइल स्क्रीन पर दिख जाएंगी जो कि आपकी Access 125 के। इसी के साथ आपको सेटिंग्स के अंदर मिल जाते हैं ये सारे options, incoming call, incoming SMS, WhatsApp call, WhatsApp messages, WhatsApp text, custom message reply, ये सारे ऑप्शंस आपको इस सेटिंग्स के अंदर मिल जाते हैं। अगर आप राइड कर रहे हैं और तो आपको ये सारे ऑप्शंस अगर आप इनेबल करके रखे हुए हैं तो आपको आपकी Access 125 की स्क्रीन पर ये सारी चीज़ें दिखाई देंगी। इसी के साथ अगर आप कोई कस्टम रिप्लाई सेट करके रखते हैं अपने मोबाइल में, तो जब भी कोई बंदा या कोई पर्सन आपको कॉल करेगा वाइल यू आर राइडिंग, तो ये ऑटोमेटिकली रिप्लाई उसको चला जाएगा। जैसे कि यहाँ पे मैं टाइप कर देता हूँ कि I am riding right now, तो ये रिप्लाई अगर कोई बंदा मुझे कॉल करता है तो ये रिप्लाई उसको एज आ आंसर, ये मैसेज एज अ मैसेज उसको चला जाएगा। ऑटोमेटिकली ये सारी राइड्स आपकी इसमें सेव हो जाएंगी। तो आप अपनी ट्रिप जो भी हैं वो भी इसमें आप सेव कर सकते हैं। इसी के साथ आप इसी के साथ आपको मिल जाता है स्पीड वार्निंग, जो कि आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं। इस ये ऑप्शन इसमें दिया हुआ है। जो भी स्पीड आप सेट करके रखते हैं, जहाँ भी अपना कस्टमाइजेशन अलार्म सेट करके रखते हैं, वहाँ पर जैसे ही आप if you will go beyond that speed, तो ये आपको एक इंडिकेशन देने लगता है। तो चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं नेविगेशन की। जैसे कि आप मेरी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, मैंने एक नेविगेशन यहाँ पे सेट करके रखा हुआ है। सपोज़ कोई भी एक एड्रेस मैं यहाँ पर डालता हूँ और मैं इस अपने करंट लोकेशन से उस पॉइंट तक अगर मुझे जाना है तो मुझे साइड बाय साइड इंडिकेशन, तो आपको टर्न इंडिकेशन जो है आपकी Access 125 की डिजिटल मीटर पर दिखाई देगा कि टर्न बाय टर्न इंडिकेशन जो कि आप फॉलो कर सकते हैं। So it will give you कि यार thirty after thirty meters take right then left, likewise it will give you तो चलिए उसको भी हम देख लेते हैं। तो मैं अपनी स्क्रीन पर जाता हूँ और टैप करता हूँ साइड बाय साइड इंडिकेशन के लिए। तो जैसे कि आप ऊपर की तरफ देख पा रहे हैं, ये मुझे बोल रहा है कि टेन मीटर के बाद लेफ़्ट लेना है, then head south after likewise you can you can go here my trip ends. तो भाई यहाँ पे आके मेरी जो है जर्नी वो ख़त्म हो जाएगी। तो इस तरीके का आपको सारा का सारा नेविगेशन जो है आपको अपनी Access 125 की स्क्रीन पर दिखाई देगा। तो चलिए इस ऐप को और एक्सप्लोर करते हैं और देखते हैं साथ ही और क्या-क्या ऑप्शन हमें मिल जाते हैं। आपको एक प्लस का साइन यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा, मैं इस प्लस के साइन पर टैप करता हूँ और देखता हूँ कि मुझे और क्या-क्या ऑप्शन इस ऐप में मिल जाते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं Suzuki service, fuel, hospitals, bank and ATM and मैं इस पर मोर पर क्लिक करता हूँ और मोर पर क्लिक करने के बाद मुझे ये सारे ऑप्शंस मेरी स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं। इन्हें आप शफल कर सकते हैं, इनको इन ऑप्शंस के ऊपर जाइए, आप इसे टैप करिए और टैप करने के साथ ही इन्हें आप ऊपर की तरफ लेके जाएंगे तो ये ऑप्शन आपका ऊपर आ जाएगा। और अगर किसी ऑप्शन को आप नीचे की तरफ लेके आना चाहते हैं तो उसे आप नीचे भी लेकर आ सकते हैं। तो चलिए हम ये करके देख लेते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं स्क्रीन पर मैं इनको शफल कर पा रहा हूँ, तो आपको इसको टैप करना है और नीचे की तरफ लाना है और टैप करके ऊपर की तरफ लेके जाना है, तो आप अपने अकॉर्डिंग इनको एडजस्ट कर सकते हैं। साथ ही आपको इसमें मिल जाता है लास्ट पार्क लोकेशन का ऑप्शन। तो ये थ्री डॉट्स के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप थ्री डॉट्स के ऊपर क्लिक करेंगे तो आप इसमें देख पाएंगे ऊपर की तरफ आपको लास्ट पार्क लोकेशन दिखाई दे रहा होगा। मैं उस पर टैप करता हूँ तो ये देखिए मेरी स्क्रीन पर मेरी गाड़ी लास्ट टाइम कहाँ पे पार्क हुई थी वो मुझे यहाँ दिखाई दे रहा है। तो इस तरीके से ये ऐप कुछ काम करती है। ये मेरी प्रोफाइल से प्रोफाइल पर मैं क्लिक करूँगा तो ये सारा डेटा मुझे दिखाई देने लग जाता है कि ये मेरी रिसेंट लिस्ट है जो भी मेरी ट्रिप्स थी, और ये फेवरेट्स में आप अपनी ट्रिप्स रख सकते हैं। ये जनरल एक ऑप्शन मिल जाता है कॉन्टैक्टर्स, अगर आपको कोई Suzuki से कोई कॉन्टैक्ट करना है तो ये easy to easy to connect option वहाँ पे दिया होता है, तो आप उसको देख सकते हो। ये मेरी लास्ट पार्क लोकेशन है जो कि आप देख पा रहे हो, और इसी को मैं शेयर भी कर सकता हूँ अपने फैमिली में, फ्रेंड्स में, किसी के साथ भी, सोशल मीडिया पर या फिर व्हाट्सएप पर, जहाँ भी आप इसे शेयर करना चाहते हैं। तो होप कि गाइस आपको वीडियो काफ़ी अच्छी लगी होगी, और अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और हमारे।